यह मदिरालाई की भीड नहीं, देश में लगी हुई एक आग है, हम सब जिसमें जल जाएंगे और हो जाएंगे राख है. ना मास्क लगा है चेहरे पे, ना आपसी दूरी का आभाज है, बस थोड़ा सा सोमरस चड़ा, खुद को समझ बैठे यह मराज हैं. हाँ तुम यमराज हो अपने रिष्टेदारों के लिए अपने घरवालों के लिए जो सदा ही तुम्हारा फिक्र करते हैं उन सब बेचारों के लिए हाँ तुम यमराज हो अपने रिष्टेदारों के लिए अपने घरवालों के लिए जो सदा ही तुम्हारा फिक्र करते हैं उन सब बेचारों के लिए जो इतनी मेहनत करके मौत का समान खरीदने आये हो कल रासन के लिए भी नहीं निकलते थे आज बीमारी घर पहुँचाने आये हो सिर्फ दो घूंट की खातीर तु करने चला सबको बरबाद है ये मदिरालय की भीड नहीं, देश में लगी हुई एक आग है बीत गए थे महिना भर, बीना किये तुम्हारे मदिरा पान पर हजम न हुआ तुमको, मिल रहा था घर में जो सम्मान क्या सोचे थे? क्या सोचे थे मर जाओगे? अगर सराब न पी पाओगे? क्या सोचे थे मर जाओगे? अगर सराब न पी पाओगे? तुम तो सायद बच भी जाओ पर बच्चे बुढ़ों को खा जाओगे सायद कलो साथ ना रहे सायत कलो साथ न रहे तो क्या दारू के सहारे रह पाओगे थोड़ा सतरस तुम उन पर खाओ हाथ जोड रहा हूँ बाहर मत जाओ बस कुछ दिन और आराम करो भेंकर संकट छाया आज है ये मदिरालाई की भीड नहीं देश में लगी हुई एक आग है कुछ लाइन हमारे सरकार के लिए जिनके अनुमती के बीनातिया संभव ही नहीं था सायत उन तक मेरी यह आवाज पहुँच सके सुनलो तुम भी ओ सरकार सुनलो तुम भी ओ सरकार मत करो ये अत्याचार सुनलो तुम भी ओ सरकार मत करो ये अत्याचार सहलोने थोड़ा और नुकसान सहलोना थोड़ा और नुकसान पर बंद करो ये ब्यपार सुनलो तुम भी ओ सरकार मत करो ये अत्याचार सहलोना थोड़ा और नुकसान पर बंद करो ये ब्यपार माना की सत्ता धी सो तुम पर मौत पर तुम्हारा राज नहीं करो न कुछ ऐसा काम कि कहना पड़े तुम पर नाज नहीं करो न कुछ तुम ऐसा काम कि कहना पड़े तुम पर नाज नहीं अब इसे मेरी गुहार समझो ये समझ लो चाहे फरियाद पर बात मान लो न मेरी और सुन लो मेरी ये आवाज बंद करा दो मदिरा लाए और बचा लो देश को आज धन्यवाद